वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का Study Exam Academy पर। तो साथियों, हम राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2020 जो वैकेंसी हुई थी, परीक्षा हुई थी, उसका जो पेपर है उसको हम यहाँ पर हल करने वाले हैं। तो सभी साथी लाइव जुड़ जाएं। और इससे पहले बता दूं, यदि कोई मेरा साथी राजस्थान पुलिस की तैयारी कर रहा है, महिला बाल अपराध, इसके अलावा कंप्यूटर, राजस्थान का करंट जीके यदि आपको चाहिए तो हमारी नई ई बुक लॉन्च हो चुकी है। यहाँ पर पूरी आपको सिलेबस वगैरह मिल जाएगा, तो आप इसको लेकर परचेज कर सकते हैं। हमारे व्हाट्सअप नंबर है यहाँ पर दिए हुए, इस व्हाट्सअप नंबर पर एसएमएस करके इसका लाभ उठा सकते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। यदि आपको आंसर आ रहा है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हड़प्पाकालीन कालीबंगा शहर कहाँ पर स्थित है? ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया। पाकिस्तान, हरियाणा, राजस्थान या गुजरात। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में बताएं सभी विद्यार्थी। आगे बढ़ने से पहले बता दूं, यदि कोई मेरा साथी जो RAS प्रारंभिक तथा मुख्य परीक्षा 2022 RAS की तैयारी करना चाहता है तो 18 अगस्त से अनअकैडमी एप्लीकेशन पर नया बेंच यहां पर स्टार्ट हो रहा है, जिसमें आपको पूरी लाइव क्लास मिलेगी, recorded video, PDF, notes, test series, सारी सामग्री आपको मिलेगी। पूरी अनअकैडमी की ऑलरेडी सिलेक्टेड टीम यहाँ पर देख सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी जानकारी दी हुई है, वहाँ से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और RAJPAL10 कोड यूज़ करके आप 10% का डिस्काउंट भी प्राप्त कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल यहाँ पर जो भी विद्यार्थी सी बता रहे हैं, राजस्थान। कालीबंगा कहाँ पर है सभ्यता? राजस्थान में है, राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में। ये भी आप ध्यान रखना। राजस्थान का जिला यदि पूछे तो वो जिला कौन सा है? हनुमानगढ़ जिला है। कौन सा है साथियों? हनुमानगढ़ जिला है। बिल्कुल यहाँ पर राइट हो जाएगा सी, राजस्थान सभी का करेक्ट है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखें। सेकंड है, स्वतंत्रता के पश्चात किस वर्ष में भारत में प्रथम बार जनगणना की गई? यानी अपना जो देश हुआ आज़ाद हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो इसके बाद सबसे पहले अपने देश में जनगणना कब की गई? उन्नीस सौ सैंतालीस, पचास, उन्नीस सौ अड़तालीस या उन्नीस सौ इक्यावन में। तो सबसे पहले देश की आज़ादी के बाद उन्नीस सौ इक्यावन में जनगणना की गई थी। बी जिस भी कैंडिडेट का डी आंसर आ रहा है उन्नीस सौ इक्यावन, उन सभी का यहाँ पर राइट माना गया था। अगला प्रश्न देखें नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य असम में प्रसिद्ध है? कुंभी नृत्य, गरबा, बिहू या शास्त्रीय नृत्य? बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर का क्या हो जाएगा? असम का प्रसिद्ध नृत्य यहाँ पर पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर था यहाँ पर। विद्यार्थी कमेंट बॉक्स में बताएं जो भी लाइव जुड़ चुके हैं, सी हो जाएगा बिहू नृत्य। कौन सा? बिहू नृत्य बिल्कुल राइट हो जाएगा। अपने जो Study Exam Academy की क्लास हुई थी उनमें से एक भी प्रश्न बाहर नहीं गया था पिछली भर्ती में, इसलिए सर्वाधिक विद्यार्थी सिलेक्ट होकर गए थे और इस बार अपना टारगेट वही रहेगा। अगला क्वेश्चन देखें, और जो भी साथी लाइव जुड़ चुके हैं एक बार क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दें। दहेज निषेध अधिनियम संशोधन अधिनियम के अनुसार भारतीय दंड संहिता की धारा 304 किससे संबंधित है? ये यहाँ पर महिला व बाल अपराध का प्रश्न पूछ लिया गया।
भारतीय दंड संहिता की धारा 304 का संबंध है सामूहिक रूप से बलात्कार, दहेज के कारण मौत, या अगला यहाँ पर है बाल शोषण या बच्चों का अवैध व्यापार। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? महिला बाल अपराध की मैंने ई बुक लॉन्च कर दी है, ध्यान रखना। कोई विद्यार्थी लेना चाहता है तो हमारा जो व्हाट्सअप नंबर है उस पर व्हाट्सअप मैसेज कर दें, आपको मिल जाएगी। इससे बार एक प्रश्न पिछली बार भी नहीं आता और इस बार भी नहीं आएगा, इसलिए आप इस बुक को ले लें। मात्र तीस रुपये इसकी प्राइस है, आपकी बेहतरीन तैयारी हो जाएगी, इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा। तो इसका सेकंड राइट आंसर हो जाएगा दहेज के कारण मौत, दहेज के कारण मृत्यु, धारा 304। बिल्कुल यहाँ पर सभी विद्यार्थी का भी करेक्ट आंसर आ चुका। अगला प्रश्न देखें, राजस्थान सरकार ने जागीर उन्मूलन अधिनियम किस वर्ष पारित किया? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ बासठ या उन्नीस सौ बहत्तर। तो जागीरी उन्मूलन अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो ये उन्नीस सौ बावन में हुआ था। यहाँ पर ये सभी स्टूडेंट्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल सभी साथी लाइव जुड़ चुके हैं, स्वागत है सभी का। लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों। नेक्स्ट अगला देखें, राज्य से होकर गुजरने वाले राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई में राजस्थान राज्य भारतीय राष्ट्रीय राजमार्गों में किस श्रेणी में आता है? तो राष्ट्रीय राजस्थान से गुजरने वाले जो राष्ट्रीय राजमार्ग है उसकी दृष्टि से राजस्थान किस श्रेणी में आता है? दूसरी, सातवां, दसवां या ग्यारहवां? तो राजस्थान का अपना स्थान है दूसरा स्थान। कौन सा है दूसरा? पहला है अपना उत्तर प्रदेश यूपी का। तो बिल्कुल यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा, सभी स्टूडेंट का करेक्ट है। अगला प्रश्न पूछा गया, ये प्रश्न दो पेपर में रिपीट हुआ था, ध्यान रखना। राजस्थान पुलिस के जो पेपर हुआ था वो छः शिफ्ट में चला था, अलग अलग स्टूडेंट का, तो छः पेपर हुए थे। तो इसमें अधिकतर दो तीन चार पाँच प्रश्न ऐसे थे जो बार बार पेपर में रिपीट हो रहे थे, ये भी ध्यान रखना। राजस्थान विधानसभा में कुल कितनी महिलाएं मुख्यमंत्री रह चुकी है? राजस्थान विधानसभा में महिला मुख्यमंत्री आज तक कितनी रही है? चार, तीन, एक। तो इसका राइट आंसर यहीं से बता दें आप, तीन ही ऑप्शन में आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ से आप आंसर बताएं। बिल्कुल एकमात्र मुख्यमंत्री कौन रही है? वो वसुंधरा रही है अपनी। कौन रही है? वसुंधरा राजे सिंधिया, नाम सुना होगा आपका, अशोक गहलोत से पहले यही मुख्यमंत्री थी राजस्थान की। नेक्स्ट अगला देखें, अगला प्रश्न है, भारत की स्वतंत्रता के तुरंत बाद राजस्थान के पहले मुख्यमंत्री कौन बने थे? देश की आज़ादी के बाद राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन बने थे, यह प्रश्न पूछा गया। मोहनलाल सुखाड़िया, हीरालाल शास्त्री, जय नारायण व्यास या बरकतुल्ला खान। बिल्कुल विद्यार्थी आंसर बताएं, देखें कमेंट बॉक्स में, यहाँ पर बी राइट हो जाता है इसका, हीरालाल शास्त्री बने थे, सभी का यहाँ पर भी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देख, अगला आज एक गलती से कंप्यूटर का प्रश्न आ चुका है, लेकिन वैसे अच्छी बात है आपको पता चल जाए कि कंप्यूटर का प्रश्न किस प्रकार के पूछे गए थे। बिल्कुल इजी क्वेश्चन थे, जिसने एक बार हमारे वीडियो देख लिए थे वो सेलेक्ट होकर आ गए थे कंप्यूटर में भी। वर्ड दस्तावेज प्रिंट करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट की कमांड का उपयोग किया जाता है? कोई भी मान लो कागज़ है उसको प्रिंट करना है आपको लैपटॉप कंप्यूटर में से, तो आप किस कमांड शॉर्टकट की का यूज़ करोगे? Control O, control P, control V या कंट्रोल डी।
बिल्कुल कंप्यूटर की भी जल्दी ई बुक लॉन्च कर रहे हैं, कंप्यूटर की पच्चीस सौ प्रश्नों की जल्दी कर देंगे, अगले सप्ताह में कोशिश रहेगी। तो इसका राइट आंसर भी हो जाएगा कंट्रोल पी का यूज़ करना है। कंट्रोल पी का यूज़ करते ही आपको डायरेक्ट प्रिंट मिल जाएगा लाडलू। इसके अलावा कंट्रोल ओ का फाइल को ओपन करने के लिए, कोई फाइल है उसको मान लो ओपन करना है, खोलना है आपको, तो फाइल को खोलने के लिए शॉर्टकट की कंट्रोल ओ का यूज़ करोगे। इसके अलावा control C, control C, control C का यूज़ करते हैं किसी भी फाइल को या कोई भी है उसको कॉपी करना है तो कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी का, और कॉपी की हुई कोई भी चीज़ है उसको मान लो पेस्ट करना है वापस कहीं पर, तो उसको पेस्ट करने के लिए कंट्रोल we का यूज़ करते हैं। किसका करते हैं? कंट्रोल we का। पेस्ट के लिए पी का नहीं करते हैं, पी का तो सिर्फ होता है प्रिंट करने के लिए, ध्यान रखना। और कंट्रोल डी का यूज़ किस में होता है मुझे कमेंट करके बताएं, देखें आप कंट्रोल डी का यूज़ किस में होता है। नेक्स्ट, ये लो, ये प्रश्न है जैसे कि जैसे छप गया था, मैंने इस पर टिक मारा था, स्टार लगाया था कि कलिंग युद्ध के बाद सम्राट अशोक ने कौन सा धर्म स्वीकार किया। कलिंग जो युद्ध हुआ था उसके बाद सम्राट जो अशोक था इसने कौन सा धर्म अपना लिया था? बौद्ध, जैन या ईसाई, ये तीन ही ऑप्शन आपके सामने मैंने रख दिए हैं, इनमें से आप बता दो देखें राइट आंसर। मैंने बोला था कि अशोक, सम्राट अशोक ने जब कलिंग युद्ध किया था तो इस युद्ध के बाद अशोक क्या हो गया था, अशोक को क्या आ गई थी, बुद्धि आ गई थी। इस युद्ध में एक लाख से ज़्यादा लोग मारे गए थे, सैनिक नहीं मारे गए थे, प्रजा मारी गई थी। ध्यान रखना, इसमें सैनिकों ने युद्ध नहीं किया था, कलिंग, कलिंग की जो प्रजा थी उसने युद्ध किया था। ध्यान रखना, अशोक को इस युद्ध के बाद क्या आ गई थी, बुद्धि आ गई थी, तो बौद्ध धर्म अपना लिया, बुद्धि से बौद्ध। मैंने ये ट्रिक भी बताई थी, आपको याद होगी। तो बिल्कुल ये जैसे जैसे छप गया था प्रश्न। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, लिंगानुपात का अर्थ क्या है? लिंगानुपात का अर्थ क्या है? प्रति एक हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या, हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या, दस हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या या एक लाख पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या। तो लिंगानुपात का अर्थ यहाँ पर नहीं होगा, प्रति सौ पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या बिल्कुल नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर भी हो जाएगा एक हजार महिलाओं पर या पुरुष, यानी एक हजार जो पुरुष है उन पर जितनी भी स्त्रियां या महिला है उनकी संख्या को क्या बोला जाता है, लिंगानुपात बोला जाता है। जैसे भारत में एक हज़ार मान लो पुरुष है तो इसके पीछे महिलाएं कितनी है, तो नौ सौ तैंतालीस महिलाएं हैं। कितनी है, नौ सौ तैंतालीस ही महिलाएं हैं, ध्यान रखना। तो ये लिंगानुपात हो गया, क्या हो गया, लिंगानुपात। तो राजस्थान का लिंगानुपात का कितना है कमेंट करके आप जरूर बताएं। बिल्कुल राजस्थान का कितना है, नौ सौ अट्ठाईस। अगला प्रश्न देखते हैं, देखें बी यहाँ पर राइट हो जाएगा, बिल्कुल बी राइट है। अगला क्वेश्चन अधिकतर विद्यार्थी एग्जाम में गलत करके आए, मंजूषा पेंटिंग का संबंध किस राज्य से है? यहाँ पर राज्य का नाम पूछ लिया गया तो स्टूडेंट्स ने यहाँ पर गलती कर दी थी।
बिहार, राजस्थान, गुजरात या पंजाब। तो मंजूषा पेंटिंग का जो संबंध है, इस पेंटिंग का संबंध है अपना बिहार राज्य से है। किस राज्य से है? बिहार। कुछ विद्यार्थी राजस्थान करके आगे, ये गलत हुआ था, तो इसका भी ध्यान रखना, ऐसे प्रश्न भी पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न देखें, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो 2015-16 के अनुसार भारत में बच्चे के खिलाफ अपराध लगभग हो गया है तीन गुना, आदि आधा या चार गुना या दो गुना। तो बच्चों के खिलाफ जो अपराध है वो तीन गुना बढ़ चुका है। कितना बढ़ चुका है साथियों? बिल्कुल यहाँ पर तीन गुना जो अपराध है वो बढ़ चुका है। यहाँ पर ए क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला, राजस्थान विश्वविद्यालय का पुराना नाम निम्नलिखित में से कौन सा था? जयपुर विश्वविद्यालय, मारवाड़, राजपूताना या मराठा? तो राजस्थान विश्वविद्यालय का पुराना नाम था राजपूताना विश्वविद्यालय। सी आपका करेक्ट आंसर माना गया। कुछ विद्यार्थी जयपुर करके आगे, वो गलत माना गया, तो सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान से होकर गुजरता है? राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो, तीन, चार या पाँच। तो इसका राइट आंसर बताएं कमेंट बॉक्स में, कुछ टाइम समय दे देता हूं आपको। कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग, ये यहाँ पर जो पेपर हुआ था इसका उनतीसवां नंबर प्रश्न ही था, ध्यान रखना, प्रश्न संख्या भी बता देता हूँ मैं आपको। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर भी होगा, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन राइट माना गया, बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़, ये लो राजस्थान करंट जीके का आ गया। जून 2020 तक राजस्थान के राज्यपाल कौन है? अशोक गहलोत, वसुंधरा राजे, कैलाश मिश्र या कलराज मिश्र। तो उस समय राजस्थान के मुख्यमंत्री यानी राज्यपाल यहाँ पर पूछा गया, सॉरी राजस्थान के राज्यपाल कौन थे? तो ये अपने थे कलराज मिश्र है, ध्यान रखना कौन थे, कलराज मिश्र ही है। और यदि आपको मुख्यमंत्री पूछा जाए तो अशोक गहलोत ही है, और अशोक गहलोत से पहले यदि पूछा जाए तो वसुंधरा राजे है। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर डी बिल्कुल राइट था सभी स्टूडेंट्स का। नेक्स्ट आगे अगला था, दिसंबर 2019 के अनुसार अशोक गहलोत कितनी बार राजस्थान के मुख्यमंत्री बन चुके हैं? एक बार, तीन बार, दो बार या चार बार। तो अशोक गहलोत अब तक कितनी बार मुख्यमंत्री बन चुके हैं ये बताओ देखें आप। अशोक गहलोत कितनी बार राजस्थान के मुख्यमंत्री बन चुके हैं लाडलू, कमेंट बॉक्स में बता दें देखें। बिल्कुल तीन बार। कितनी बार बन चुके हैं? तीन बार बन चुके हैं, ध्यान रखना। नेक्स्ट आगे, किस शासक से पराजित होने के पश्चात हुमायूं को पंद्रह वर्षों के लिए निर्वासित होना पड़ा था? अलाउद्दीन खिलजी, सिकंदर लोदी, मोहम्मद बिन तुगलक, शेरशाह। राजस्थान हिस्ट्री का प्रश्न पूछा गया, राजस्थान की हिस्ट्री सॉरी इंडिया हिस्ट्री का प्रश्न पूछा गया। इंडिया की जो हिस्ट्री है, इंडिया का जो इतिहास है वो भी आप अच्छे ढंग से पढ़ लेना। एक इंडिया हिस्ट्री का पुराना प्रश्न पूछा गया कलिंग युद्ध के बाद बिल्कुल अशोक ने कौन सा धर्म अपना लिया था, और इस अब यहाँ पर पूछा गया है बाबर, ठीक है, मुगल मुगल काल का प्रश्न पूछा गया था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया? डी हो जाएगा, शेरशाह सूरी। किससे पराजित हुआ था हुमायूं? शेरशाह सूरी से, और भागना पड़ा था हुमायूं को, बिल्कुल। अगला देखें, भारत की जन 2011 की जनगणना के अनुसार राज्यों का निम्नलिखित में से कौन सा क्रम राज्यों को साक्षरता के बढ़ते क्रम में दर्शाता है? केरल, गोवा, अरुणाचल प्रदेश, बिहार। यानी राज्यों का बढ़ता हुआ, यानी सर्वाधिक साक्षरता कहाँ पर है? गुरुजी केरल में है। सर्वाधिक साक्षर पढ़े लिखे लोग केरल के हैं, तो यहाँ से आपको थोड़ा बहुत अनुमान लग गया। और बिहार के सबसे कम है तो अनुमान लग गया, इसका भी राइट आंसर हो जाता बिहार, अरुणाचल प्रदेश, गोवा। जिनको इन दो का पता था सबसे ज़्यादा और कम, यहीं से आपका प्रश्न राइट हो जाता। बिहार, अरुणाचल प्रदेश, गोवा और केरल, बिल्कुल राइट है। क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको केरल नहीं दिया गया, गोवा दे दिया डायरेक्ट, ये भी ध्यान रखना। यहाँ पर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न पूछा गया, किस मुगल सम्राट ने दीनपनाह नगर की स्थापना की? औरंगजेब, शाहजहां, अकबर या हुमायूं? तो दीनपनाह नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई? अकबर के द्वारा की गई। सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, राजस्थान में जोधपुर से 8 किलोमीटर पश्चिम में स्थित कायलाना झील का निर्माण किसने करवाया? कायलाना झील जोधपुर में है, सभी को पता है। इसका निर्माण किसने करवाया यह पूछा गया। भीम सिंह, तखत सिंह, अर्णोराज या प्रताप सिंह? कमेंट बॉक्स में बताएं देंगे। बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर डी हो जाएगा, प्रताप सिंह ने करवाया था। किसने करवाया? प्रताप सिंह ने। सभी का यहाँ पर राइट है। कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो मैंने पहले वाले पेपर में करवाए, उनमें से आपको मिलते हुए मिलेंगे एक दो प्रश्न जो बार बार रिपीट होते हैं। मैं बोल रहा था हर शिफ्ट में तीन चार क्वेश्चन रिपीट हो रहे थे, तो वही वजह है कि आपको कुछ क्वेश्चन पहले वाले मिल गए, इसका रीज़न वही है। तो आज की क्लास में इतना ही साथियों। इसकी पीडीएफ फाइल हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी, Study Exam Academy के नाम से अपना टेलीग्राम पर ग्रुप बनाया हुआ है, उसमें आप जुड़ जाएं। सभी विद्यार्थी जितने भी कांस्टेबल वाले हैं, आप सभी को राजस्थान पुलिस की संपूर्ण जानकारी उस टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी। और भी अपने साथियों को उसमें ऐड करने की कोशिश करें। धन्यवाद। जय हिंद।